Welcome DREAM INDIA SCHOOL online classes, class tenth, subject math, 13.1 chapter. तो 13.1 में हम लोग देखते हैं क्या दिया है। क्वेश्चन फर्स्ट दिया है, two cube each of the volume 64 centimetre cube are joined end to end, find the surface area of the resulting cuboid. देखिए टू क्यूब है हमारे, दोनों क्यूब क्या है आपस में ऐड हैं। जो क्यूब बनता है आपका ये इस टाइप का बनेगा क्यूब हमारा, ठीक। तो क्यूब के जो ऑल साइड होती हैं क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो हमारे देखिए एक क्यूब ये और एक क्यूब और यहाँ ज्वाइनिंग है, तो इसकी हम लोगों को मान लेते हैं एक साइड क्या है, लेंथ आपकी क्या दी है आपकी टू ए है, और ब्रीथ क्या है आपका ए, और आपका हाइट क्या हो जाएगी ए हो जाएगी, और आपका वॉल्यूम दिया है क्या दिया भी इक्वल 64 सेंटीमीटर क्यूब दिया है। ओके, ये हमारा दिया है। तो हमको सरफेस एरिया निकालना था, हमको साइड पता होनी चाहिए। तो आपका इसकी साइड हमको पता नहीं है, तो वॉल्यूम भी इक्वल क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ क्यूब इक्वल होता है ए क्यूब। ओके, तो ये फार्मूला होता है। तो भी की वैल्यू हमारी दी है 64, तो हम लोग भी की वैल्यू 64 यहाँ रख दिए और ए क्यूब हो गया। अब देखिए 64 किसका क्यूब होता है, 4 का क्यूब होता है, तो 4 का क्यूब लिख दिया और ए क्यूब हो गया आपका। देखिए तो आपका ए इक्वल क्या आ जाएगा, 4 आ जाएगा। तो ए इक्वल 4 आ गया हमारा, तो आपका बी इक्वल क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, और एल इक्वल क्या हो जाएगा, 4 इंटू टू मीन्स आपका 8 आ जाएगा। सब ये सेंटीमीटर में आएंगे। ओके, तो ये सेंटीमीटर में आ गया, ठीक है, ठीक। तो ए बी एल इनकी वैल्यू आ गई। अब total surface area of cuboid क्या होता है, total surface area, total surface area cuboid का फार्मूला होता है two L B plus B H plus H L, ये फार्मूला होता है टोटल सरफेस एरिया क्यूब। तो आपका इसको हम लोग प्रेजेंट करते हैं एस डब्ल्यू से, ओकल ओके। तो एस डब्ल्यू से प्रेजेंट करेंगे तो आपका यहाँ देखिए वैल्यू रख देते हैं 2 और एल और बी और इनकी सभी वैल्यू हम लोग पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका eight into four plus four into four plus four into eight, ये हमारा surface area of the cube हो जाएगा। तो वैल्यू पुट करेंगे और देखिए जो सॉल्व करेंगे इसको तो क्या क्या आएगा आपका two into thirty two plus sixteen plus thirty two. तो इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो टू इंटू क्या आ जाएगा तो आपका यहाँ आ जाएगा two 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 four four six ten करिए three three two six seven eight, eighty into हो जाएगा, मीन्स आपका क्या आ जाएगा one centimetre square, one sixty centimetre square. ये हमारा क्या हो जाएगा, सरफेस एरिया ऑफ क्यूब हो जाएगा। ठीक, तो हमारा टोटल सरफेस एरिया क्यूब आ जाएगा वन सिक्सटी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हुआ। ठीक, नाउ क्वेश्चन नंबर सेकंड भी देखिए क्या दिया। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कहता है, a vessel in vessel is in the form of hollow hemisphere mounted by a hollow cylinder. The diameter of the hemisphere is 14 centimeter and the total height of the vessel is 13 centimeter. Find the inner surface area of the vessel. तो इसको हम देखिए क्या निकालना है, इनर सरफेस एरिया निकालना है। तो इसके लिए हमको क्या करना होगा, पहले तो हम लोग डायग्राम बना लेते हैं। ठीक, डायग्राम बनाएंगे तो देखिए डायग्राम बना रहा हूँ मैं। ओके, देखिए एक वेसल बना हुआ है आपका, इस तरह डायग्राम बना आप, आप लोगों को। यहाँ देखिए ऊपर सिलेंडर आकार का है, नीचे क्या है आपका सेमी सर्कल है। तो देखिए इसकी जो टोटल लेंथ दी है, क्या दी है आपकी थर्टीन सेंटीमीटर। ठीक, और यहाँ देखिए ये आपका सेवन सेंटीमीटर ये वाला पार्ट और सिक्स सेंटीमीटर ये हो जाएगा आपका। तो ये देखिए क्या हो जाएगी, रेडियस हो जाएगी इसकी। ठीक, रेडियस हो जाएगी। और यहाँ से देखिए दिया हुआ है आपका हेमिस्फीयर फोर्टीन सेंटीमीटर डायमीटर दिया है आपका फोर्टीन सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक की फोर्टीन, तो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगी आपकी आर सेवन सेंटीमीटर। तो हमको गिवन that है तो लिख दें, तो डी इक्वल क्या गिवन हमको, गिवन that में लिखेंगे आप लोग, डी इक्वल आपका फोर्टीन दिया है, तो आर इक्वल क्या हो जाएगा यहाँ पास से फोर्टीन बाई टू मीन्स आपका सेवन सेंटीमीटर, फोर्टीन सेंटीमीटर। ओके, ये आपका है। फिर हमको देखिए क्या निकालना है, हाइट दी हुई है एंड हाइट आप दी है सेंटीमीटर में, तो हाइट क्या हो जाएगी, हाइट आर प्लस एच हो जाएगी, मीन्स क्या जो हो जाएगी हाइट, तो निकाल दीजिए total, total height, height of the vessel equal क्या हो जाएगा आर प्लस एच, ये हमारा। तो आर की वैल्यू क्या है आपकी थर्टीन प्लस आर की वैल्यू क्या है, सेवन है, सॉरी सेवन यहाँ रख दीजिए। एच की वैल्यू क्या है आपकी, देखिए सिक्स है, मीन्स क्या आ जाएगा, थर्टीन आ जाएगा। तो आपका यहाँ से थर्टीन हो गया, आर प्लस एच इक्वल क्या हो जाएगा, थर्टीन। तो यहाँ से हाइट अपनी आ जाएगी। तो ये देखिए, तो एच इक्वल आपका सिक्स सेंटीमीटर गिवन है ये, तो ये हमारा हो गया। फिर हमको क्या निकालना है, फार्मूला होता है inner, inner surface area the vessel equal क्या होता है, फार्मूला होता है इनर सरफेस एरिया। देखिए फार्मूला होता है two pi R H plus two pi R square. तो इस फार्मूले में जो हम लोग क्या रखेंगे, वैल्यू पुट करेंगे तो टू इंटू पाई की value twenty two upon seven और आर की वैल्यू क्या है आपकी सेवन दी है, इंटू एच की वैल्यू सिक्स दी है, प्लस आपका यहाँ भी पुट कर दीजिए तो two into twenty two upon seven और आर की वैल्यू क्या है आपकी सेवन दी है तो इंटू सेवन का स्क्वायर। ठीक है, देखिए टोटल सरफेस एरिया में हमने वैल्यू पुट कर दिया और इसको सॉल्व करेंगे तो सेवन सेवन कैंसिल, और यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, two into twenty two into six plus two into twenty two upon seven into seven into seven. Okay, तो ये कैंसिल, तो हमारा देखिए क्या आ जाएगा फोर्टी फोर। तो इसको जब प्लस करेंगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो इसको सॉल्व करेंगे forty, forty four into six करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका two hundred sixty four plus आपका इसका जो सॉल्व करेंगे तो आपका सेवन करेंगे तो क्या आ जाएगा थ्री हंड्रेड एट, तो प्लस होगा तो इसका क्या आ जाएगा five hundred seventy two, five hundred seventy two centimetre square. ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, तो लिख देंगे नीचे दस the inner surface area of the vessel equal five hundred seventy two centimetre square. ठीक, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा दिया, क्या दिया है, a toy is in the form of a cone of the radius 3.5 centimetre mounted of the hemisphere of same radius, the total height of the toy is 15.5 centimetre, find the total surface area of the toy. देखिए total surface area of the toy निकालना है। देखिए इसकी हाइट दी हुई है, कितनी दी है 15.5 सेंटीमीटर, एच दिया है, ठीक, और आपका हमारा देखिए ये आपका रेडियस दी है, कितनी दी है, three point five centimetre, means यहाँ से यहाँ की रेडियस ये भी हो जाएगी, कितनी होगी, थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये भी थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है आपकी। तो आपको क्या निकालना है, निकालना है इसमें find the total surface area of the toy, इसका टोटल सरफेस एरिया निकालना है। ओके, तो देखिए हमको जो गिवन है तो लिख दीजिए, तो हाइट दी है एच इक्वल गिवन that है, आपको क्या दिया है फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये हमारा एच दिया है, ठीक। आपका देखिए रेडियस दी है, आर दिया है, क्या दिया है आर, तो आर आपकी दी है, तो हाइट देखिए यहाँ से यहाँ तक की पूरी दी है, इसकी हाइट अलग हो जाएगी ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो आपका पूरी हाइट दी है, तो आपका एच इक्वल क्या हो जाएगा आपका यहाँ से फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो आपका पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो एच प्लस आर इक्वल क्या होता है आपका H plus three point five centimetre, R की वैल्यू दी है, तो यहाँ से हाइट आएगी आपकी, तो क्या आ जाएगी इक्वल आपकी फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम लोग निकालेंगे H plus three point five equal fifteen point five, तो आपका एच इक्वल आ जाएगा fifteen point five minus three point five, तो आ जाएगी ट्वेल्व सेंटीमीटर हाइट आ गई आपकी। ठीक है, किसकी आई हाइट ऑफ द कोन की हाइट आई ये आपकी, यहाँ से हाइट ऑफ कोन। ओके, यहाँ टोटल हाइट दी है, टोटल हाइट एच इक्वल ये, तो हमको क्या निकालना है यहाँ पास से साइलेंट हाइट निकाल लेना कितनी है, तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ से फार्मूला होता है साइलेंट हाइट निकालने का, इक्वल एल सेंटीमीटर है आपकी, तो निकालने फार्मूला होता है एल इक्वल होता है आपका H square plus R square root के अंदर। ओके, ये होती वैल्यू, मीन्स क्या हो जाएगा देखिए ये ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस आर की वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव या सेवन अपान टू रख दीजिए, सेम है आपका स्क्वायर, तो इसे सॉल्व करेंगे आप लोग तो क्या आ जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर फोर और क्या आ जाएगा इसका plus forty nine upon two square four root के अंदर ही, तो एल स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका five hundred seventy six plus forty nine upon four. ठीक, तो ये हमारा हो जाएगा मीन्स आपका क्या हो जाएगा six hundred twenty five upon four, ये रूट के अंदर है हमारा। ठीक, तो ये हमारा आ जाएगा यहाँ से क्या आएगा twenty five upon four centi sorry two centimetre. Okay, तो ये हमारा आ गई हाइट एल आ गई।
सॉरी एल की वैल्यू। तो टोटल सरफेस एरिया आप हमको निकालना है किसका किसका, तो फार्मूला लिखते हैं। ओके, देखिए क्या हो जाएगा, total surface area of the toy equal silent surface area of the area of the cone, क्योंकि आपका देखिए यहाँ क्या बन रहा है, यहाँ ऊपर साइड ये कोन बन रहा है, नीचे क्या बन रहा है आपका हेमिस्फीयर बन रहा है। ओके, तो इसका निकालना हमको, तो क्या कर देंगे, दोनों का प्लस कर देंगे तो टोटल सरफेस एरिया आ जाएगा हेमिस्फीयर का इनका। तो फार्मूला होता है, क्या होता है formula, S W equal formula होता है pi R L plus two pi R square. इसमें वैल्यू पुट करेंगे। ओके, तो वैल्यू हमारी आएगी, क्या आएगी देखिए, पाई आर एल इक्वल क्या हो जाएगा हमारा twenty two upon seven, R की वैल्यू क्या होगी सेवन बाई टू, एल की वैल्यू देखिए अभी आई है twenty two, twenty five by two, plus आपको क्या करना है इसका टू रहेगा as it is into pi की वैल्यू क्या है आपकी twenty two upon seven, R की वैल्यू क्या है सेवन बाई टू का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा। मीन्स आपका, आपका इसको करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका सेवन कैंसिल, सब डिवाइड कर देना है, यहाँ भी सेवन सेवन एक कैंसिल हो जाएगा। जब आप सॉल्व करेंगे इसको तो आपका आएगा यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करके two hundred seventy five upon two plus आपका सेवेंटी सेवन यहाँ से हो जाएगा, क्योंकि सेवन कैंसिल और इसका आ जाएगा तो और टू से यहाँ ये कैंसिल हो जाएगा तो आपका क्या आ जाएगा सेवेंटी सेवन अपान वन। इसको जो सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा equal two hundred seventy five plus one hundred fifty four upon two, तो प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका four hundred twenty nine upon two equal क्या हो जाएगा आपका two hundred fourteen point five centimetre square, ये हमारा आंसर आ जाएगा। ओके, तो ये हो जाएगा हमारा, ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्ड। इसी तरह क्वेश्चन नंबर फोर, फोर में क्या दिया है, द क्यूबाइड दिया, साइड सेवन सेंटीमीटर दी है, सराउंडिंग द हेमिस्फीयर बना है। What is the greatest dimension of hemisphere, can be the find the surface area of the solid shape का निकालना है। ठीक है, तो इसमें भी आपको क्या करना है, आपको पहले तो आपकी जो दिया है हाई डायमेंशन दिया है सेवन सेंटीमीटर, तो आपकी वो हो जाएगी R equal seven by two हो जाएगा, क्यूब में दिया है तो इसको भी कर लेना क्वेश्चन नंबर फोर। अब क्वेश्चन नंबर फाइव दिया आपका, देखिए क्या क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है, a hemisphere dispersions is the cut cut out from one face of a cubical wooden block such the that the diameter L of the hemisphere is equal to the edge of the cube. Determine the surface area of the remaining solid. Okay, इसमें देखिए आपको क्या निकालना है, रिमेनिंग भाग का निकालना है। तो इसमें भी आपको जैसे क्वेश्चन नंबर फोर करना है उसी तरह क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करना है। ठीक है, तो मैं आप लोगों को क्वेश्चन नंबर फाइव बता रहा हूँ। ओके, देखिए हम लोग को क्या इस टाइप का फिगर बनेगा और ये हेमिस्फीयर बनेगा, इस ये क्यूब क्यूब के अंदर ये आपका हेमिस्फीयर बनेगा। तो total surface area of the remaining solid का निकालना है आपका, तो total surface area of the cube plus क्या होगा, curve surface area of the hemisphere minus करना है curve circular car base of the cut out, ये आपको फार्मूला में लिखना है। ठीक है, तो हमारा क्या हो जाएगा देखिए, तो इसमें रखेंगे तो क्या हो जाएगा, फार्मूला हो जाएगा इसका, आपको फार्मूला एस डब्ल्यू का लिखेंगे, S W surface area equal क्या हो जाएगा आपका six A six L square, sorry L square होगा, प्लस आपका two pi L by two का whole square minus pi L by two का होल स्क्वायर। इसको तो जब सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ टू है, तो ओके, तो सॉल्व करेंगे देखिए यहाँ पास देखिए two pi L square minus करेंगे तो वन आएगा, तो सिक्स एल स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा आपका माइनस प्लस माइनस, लेकिन लार्जेस्ट नंबर का साइन है प्लस, तो पाई एल अपान टू का स्क्वायर मीन्स क्या आ जाएगा आपका, हो जाएगा सिक्स एल स्क्वायर प्लस आपका pi L square upon four, ये हो जाएगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो sixty four L square plus pi L square by four, okay, तो ये हो जाएगा। तो आपका यहाँ से जब इसको अलग अलग कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारा twenty four one four L square plus pi upon four pi L square upon four, ठीक। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, या कि यहाँ से देखिए एल स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, एल स्क्वायर कॉमन तो ट्वेंटी फोर और आपका क्या हो जाएगा प्लस पाई अपान यहाँ फोर बाहर कर दीजिए, फोर को भी कॉमन ले लीजिए, ये आपका आंसर आ जाएगा स्क्वायर यूनिट, तो ये आपका आ जाएगा। ओके, तो क्वेश्चन नंबर ये कौन सा हो गया, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है ये आपका फिगर बना हुआ है, तो देखिए इसमें क्या दिया है, अ मेडिसिन, ठीक है, कैप्सूल मेडिस यानी जो हम लोग दवाई कैप्सूल है, is in the shape of a cylinder with two hemisphere stock each of the edges दी है आपकी। The length of the either capsule is 14 mm and the diameter of the capsule is 5 mm, find the surface area. तो देखिए आपकी ये कैप्सूल बनी हुई है, तो क्या बना है इधर दोनों तरफ हेमिस्फीयर बना हुआ है, ठीक। तो इसका हमको क्या निकालना है, हेमिस्फीयर दिया तो आपको टोटल सरफेस एरिया निकालना है, ठीक है। तो देखिए इसको जब सॉल्व करेंगे हम तो क्या क्या हो बनेगा, कैसे बनेगा ये डायग्राम इसका। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स तो आपका बनेगा, डायग्राम में बना रहा हूँ। ओके ओके देखिए यह आपका दिया हुआ फोर्टीन एम एम टोटल दी है। जब इतना हम लोग कट कर देंगे तो नाइन एम एम बचेगी और ये बचेगा फाइव एम एम, मीन्स इसकी क्या हो जाएगी, ये रेडियस हो जाएगी, डायमीटर होगा। तो हमको डी गिवन है आपका, डी इक्वल क्या दिया आपका फाइव एम एम और आपका क्या दिया है हेमिस्फीयर का दिया हुआ है, ठीक। और हमको लेंथ दी है एल इक्वल टोटल फोर्टीन दी है, तो एल इक्वल क्या हो जाएगा, एल इक्वल फोर्टीन से एम एम, ठीक। तो हमको क्या निकालना है, रेडियस आर इक्वल यहाँ से क्या हो जाएगा, D by two equal R means क्या आ जाएगा five by two M M, okay, ये आ जाएगा। फिर हमको क्या निकालना है, सरफेस एरिया निकालना है, तो आपको क्या क्या निकाल देंगे, सरफेस एरिया ऑफ द क्या निकाल देंगे, surface area of the capsule equal हो जाएगा, तो आपका ये हो जाएगा total surface area of the capsule का निकालें कर सरफेस एरिया ऑफ द ये आपका सिलेंडर बन रहा है ये, और इधर क्या हेमिस्फीयर बन रहा है, तो आपका two pi R L plus two into, क्योंकि वन टू बन रहा है हेमिस्फीयर तो two pi R square, okay. तो यहाँ से कॉमन ले लीजिए, क्या ले लीजिए common, two pi R common ले लीजिए, तो एल प्लस टू आर, तो ये कॉमन हो जाएगा। तो यहाँ से आ जाएगा टू इंटू पाई की value twenty two upon seven, R की वैल्यू क्या है फाइव बाई टू, एल की वैल्यू क्या है आपकी नाइन प्लस ये आपकी एल की वैल्यू होगी, ओके। यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू एल, टोटल यहाँ एल है, और इसकी के लिए क्या होगी, हेमिस्फीयर के लिए एल इक्वल हो जाएगा नाइन सेंटीमीटर, इसके लिए यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू ये वाला हम लोग रखेंगे, इसलिए नाइन है, ठीक है। नाइन प्लस क्या हो जाएगा two into five by two, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, तो इसको सॉल्व करेंगे तो टू यहाँ से देखिए टू से टू कैंसिल, तो two into twenty two upon seven into five by two और इंटू फोर्टीन। ओके, तो इसे सॉल्व कर देंगे तो आपका आ जाएगा two hundred twenty M M. Okay, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स। ओके, तो आप लोगों का ये इसी तरह है और क्वेश्चन है तो इसको थर्टीन पॉइंट वन कर लेना। Okay, thank you.